हेलो फ्रेंड्स वीनम आफीसियल में आपका स्वागत है आज हम प्रशाद का पंजीरी और पंचामरित बनाएंगे इसके लिए हम दो कापाटा लिये हैं बिना घी के ही हम पहले इसको भूनेंगे अच्छे से फ्लेम को धीमी रखेंगे तो अगर बहुत ही आपका गैस लो हो तो इसको मीडियम भी करके थोड़ी देर चला लेंगे फिर उसके बाद जब एक बार हमारा पैन गरम हो जाए तो उसे फ्लेम धीमी कर लेंगे और इसको अच्छे से चलाते हुए भूनेंगे ये बहुत ही हेल्दी प्रिशाद बन के त्यार होता है इसमें पांच हेल्दी वाल ही हुज होती है और इसमें हम अच्छे से चलाएंगे बलकु ब्राउन होने तक बूनेंगे बलकुल देखिए बलकुल हो क्या अब इसमें हम यितना घी चाहें डाल लें दो हैं से तीन चमा चंब गी डाल लिए हैju में अक्चे से मिक्स कर लेंगे इसके उपर से हम फिर कटे हुए ड्राइ फोर्ट्स रख लिये हैं काटके नारिय, थोड़े से काजू, थोड़े से बादाम, थोड़ी किस्मिस सबको आपस में अच्छे से मिक्स कर देंगे बहुत ही परफेक्ट और टेस्टी और हल्दी हमारा चूरन बन के लगबख तयार हो गया है अब इसको हम सर्फ कर लेंगे एक कंटेनर में और पर हम डेकुरेट कर लेंगे आप मन चाहे स्टाइल से अपने सजा सकते हैं इसको हमारा चूरन बन के त्यार हो गया अब हम पंचामरित बनाएंगे पंचामरित भी बहुत ही हल्दी होता है और इसके लिए हम पांच चीचों का यूज करते हैं दूद, दही, सहत, घी और ट्राइपूड अलग से एक स्ट्राप डाल लेंगे हम दो पैकेट दही यूज कर रहे हैं और आधा कप के करीब सक्कर यूज करेंगे हमारा एक किलो दही है उसमें थोड़ा सा मतलब हम देश सो ग्राम तक सक्कर यूज कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे सक्कर घुल जाए और दही के सारे लंस निकल जाए फिर इसमें हम तेल मखाने को भीगा के रख लिये थे और ड्राइफूड ऐसे ही सुखा काट लिये थे सारी चीजों को डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे मखाने को पहले से भीगाने से हमारा पंचामरित फटा फट बन के तयार हो जाता है और इसको बनने में टाइम नहीं लगता है और सक्कर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए पंचामरित बन के तयार हो गया है आपको हमारी रेसिपी अगर अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा और कैसी बनी कमेंट में जरूर बताईएगा तेखिए बिलकुल अब इसमें लास्ट में हम सहद और दूध यूज़ करेंगे और थोड़ा सा घी डा जालना है सिर्फ हमें पंचामरित में पांच चीजे होनी चाहिए इसलिए घी को डालना भी जरूरी होता है और कच्छे दूध का यूज़ करते हैं आपके पास अगर कच्छा दूध हो तो वह भी लास्ट में जितना आप डालना चाहें चार से पांच चम्मस तक डालके आ तक यू पर वाचिंग